हेलो फ्रेंड्स, क्या आप फ़ोन में कुछ सीक्रेट्स को छिपाना चाहते हो? क्या आप कभी किसी को अपना फ़ोन दिखाते हैं और ये नहीं चाहते कि वो कोई personal ऐप देखे? आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने Android Phone में किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हैं, चाहे वो कोई भी ऐप हो, फाइनेंशियल ऐप हो या फिर कोई personal ऐप जिसे आप छिपाना चाहते हैं। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि ऐप को फ़ोन की home screen से कैसे हाइड करें। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं ऐप को फ़ोन की home screen से गायब और हाइड करने के स्टेप्स। सबसे पहले आप अपने हाइड ऑप्शन को फाइंड करें और ऐप को हाइड करें। उसके लिए आप सबसे पहले सेटिंग ऐप को ओपन करिए, फिर नीचे स्क्रॉल करके privacy को सिलेक्ट करें। अब आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, परमिशंस एंड privacy. आपको privacy पर टैप करना है। अब आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, app lock, hide app and private safe. अब आपको Hide App या hiddenapps मिल चुका है। अब देखते हैं ऐप्स को हाइड कैसे करें। Hide app दिखते ही आपको उस पर टैप करना है, फिर आपको पासवर्ड सेट करना पड़ेगा। उसके लिए जो पॉपअप मैसेज में सेटअप privacy पासवर्ड फर्स्ट में सेटिंग पर क्लिक करके उसके बाद set access code on the dial pad to access hidden apps, means hidden apps को एक्सेस करने के लिए डायल पैड पर कोड सेट करो में सेटिंग पर क्लिक करना है। अब आपको कोड दिखेगा, उसे देख के याद कर लो और डन पर क्लिक कर लो। कोड अलग-अलग हो सकते हैं, किसी किसी में home screen पर पैटर्न हो सकता है या डायल पैड पर कोई कोड। अब आपको अपने सभी ऐप्स की लिस्ट दिख जाएगी जिन ऐप्स को छिपाना है। उनके बाजू वाले स्विच को सिंपली ऑन कर दो, वो ऐप्स आपकी होम और ऐप ड्रॉवर से गायब या हाइड हो जाएंगे। और अनहाइड करने के लिए Hide App में स्विच को ऑफ कर दो, ऐप्स वापस आ जाएंगे। याद रखो, ऐप्स को छुपाने से वो अनइंस्टॉल नहीं होते हैं, वो अभी भी एक फ़ोन में हैं, सिर्फ हाइड हैं। छुपे हुए ऐप्स को ओपन करने के लिए आपको उसका नाम सर्च करना पड़ सकता है या फिर वो तरीका यूज़ करना पड़ सकता है जिसके ज़रिए आपने छुपाया था। home screen पर कोई पैटर्न हो सकता है या डायल पैड पर कोई पासवर्ड या कोड। बस इतना ही। अब आप जान गए हैं कि android में ऐप्स कैसे छुपाए जाते हैं। अब कोई भी आपके फ़ोन में उन ऐप्स को नहीं देख पाएगा और आप अपने फ़ोन में थोड़ी ज़्यादा privacy रख सकते हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट में पूछो और ज़्यादा टेक टिप्स के लिए subscribe करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।